Hello friends, welcome back to my YouTube channel future tech. और आज हम Unboxing करेंगे Oppo A52 smartphone. ये है बॉक्स और देखते हैं क्या कुछ खास है इसके अंदर, ओप्पो ने क्या कुछ नया किया है इसमें। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक तो कर ही दीजिए। तो ये है अपना Oppo A52 का बॉक्स, दो हैं वो इसमें कलर हैं और स्टोरेज ऑप्शन है वो है सिक्स जी बी की रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी का इंटरनल स्टोरेज। बात करते हैं इसकी कुछ और हाइलाइट्स की, तो यहाँ साइड में लिखा हुआ है Oppo ICC championship world cricket. और पीछे की साइड में अगर हम देखें यहाँ तो हमें इसकी एमआरपी है वो मिलती है उन्नीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, जो कि है काफ़ी काफ़ी ज़्यादा। उसके अलावा हमें ये मिल जाता है मार्केट में बारह तेरह हज़ार के अंदर और ऑफलाइन है वो और भी सस्ता हमें मिल सकता है। कैमरा सेटअप है वो है बारह मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप और फ्रंट है वो सिक्सटीन मेगापिक्सल का। उसके अलावा बना है ये मेड इन इंडिया में और manufactured by Oppo mobiles India, Noida, Uttar Pradesh में। और कुछ और इसकी बातें अगर देखें तो जो कलर है इसमें वो है ट्वाइलाइट ब्लैक और one zero eight zero P neo display दी गई है, ए आई क्वाड कैमरा है, एटीन वाट का फास्ट चार्जिंग बॉक्स है और फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है। तो जल्दी से करते हैं इसकी सील वो हम ब्रेक और उसके बाद में देखते हैं इसके अंदर है वो क्या-क्या है। और ये हो गया अपना बॉक्स ओपन। सबसे ऊपरी ऊपर हमें मिलता है ये एक सेक्शन जिसके अंदर हमें मिल जाता है बेसिक पेपर वर्क और एक सिम इजेक्टर टूल जो कि हम चेक करेंगे एक्सपेंडेबल है या नहीं है। उसके अलावा ये एक सॉफ्ट टीपीयू केस जो कि थोड़े दिनों में पीला हो जाएगा, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है ये। और इन सबको रखते हैं हम साइड में और उसके बाद में हम देखते हैं ये है हमारी मेन यूनिट और हैवी ज़रूर है थोड़ी, बैटरी फाइव थाउजेंड एम एच की है, उस वजह से थोड़ी हैवी है, तो इसको भी रखते हैं एक बार साइड में। उसके अलावा हम देखते हैं यहाँ हमें ये मिल जाता है ओप्पो का एक पावर एडेप्टर जिसकी रेटिंग होगी नाइन वोल्ट टू एम्पियर और फाइव वोल्ट टू एम्पियर, यानी कि दस वोल्ट और एटीन वोल्ट की जो चार्जिंग है वो ये सपोर्ट करेगा। और उसके अलावा हमें यहाँ ईयरफोन भी देखने को मिलते हैं, ये काफ़ी अच्छी बात है। हालांकि फ़ोन ओवर प्राइस है तो ईयरफोन देना कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये हमें three point five M M jack वाले ईयरफोन्स मिल जाते हैं। उसके अलावा हमें ये एक U S B A to type C की केबल मिल जाती है। तो बस यही है इसकी एसेसरीज, एसेसरीज पूरी मिली हैं हमें, तो इसको भी रखते हैं हम साइड में। अब आते हैं हम हमारे मेन प्रोडक्ट पे, उतारते हैं इसका ये प्लास्टिक और काफ़ी ग्लोसी है, डिस्प्ले है वो काफ़ी ग्लोसी है, बैक ग्लास है वो भी काफ़ी ग्लोसी है।
और डिज़ाइन है वो काफ़ी शानदार है, आप देख सकते हैं डिज़ाइन है वो काफ़ी शानदार है। यहाँ दिया गया है हमें क्वाड कैमरा और लिखा है यहाँ पे ए आई कैमरा और एलईडी फ्लैश दिया गया है साथ में हमें। राइट साइड की अगर हम बात करें इस फ़ोन में तो राइट साइड में है यहाँ हमें दिया गया है power lock plus fingerprint sensor. ऊपर की तरफ अगर हम बात करें तो फ़ोन एकदम से क्लीन। और लेफ्ट साइड की हम बात करें तो यहाँ नीचे की तरफ मिल जाते हैं वॉल्यूम रोकर बटन्स। ऊपर की तरफ हमें मिल जाती है सिम ट्रे। सिम ट्रे हम देखते हैं कि कैसी है और ये ट्रिपल स्लॉट है, पाँच सौ बारह जी बी तक का है, माइक्रो एस डी कार्ड है वो सपोर्ट करेगी। यहाँ हमें मिल जाता है सिक्सटीन एम पी का सेल्फी कैमरा, ऊपर की तरफ मिल जाते हैं बाकी सारे सेंसर्स और ईयरपीस। फ़ोन के बॉटम साइड की अगर हम बात करें तो सबसे पहले मिल जाता है three point five M M jack, primary microphone, U S B type C port और स्पीकर ग्रिल। करते हैं हम फ़ोन को बूट। तो फ़ोन हो चुका है अपना बूट और जाते हैं सबसे पहले इसकी सेटिंग्स में। और सेटिंग में जाने के बाद में अबाउट फ़ोन चेक करते हैं और हमें इसमें कलर ओ एस वर्जन है वो मिल जाता है सेवन पॉइंट वन, एंड्रॉयड ओ एस है वो मिल जाता है अपने को एंड्रॉयड वर्जन टेन और ये एंड्रॉयड वर्जन टेन आ गया है। उसके अलावा अगर स्टोरेज की बात करें तो एक सौ दस जी बी अवेलेबल है एक सौ अट्ठाईस जी बी में से और बाकी कुछ खास है नहीं। तो अब करते हैं हम इसका एक सिक्योरिटी टेस्ट और देखते हैं इसका जो फिंगरप्रिंट है वो कितना फास्ट है। अभी लॉक्ड है और जैसे ही मैंने यहाँ लगाया, लगाता ही ओपन हो गया। थोड़ा सा स्लो है, स्क्रीन भी धीरे धीरे है वो ओपन होती है और रीड है वो भी काफ़ी कम कम करता है। और बटन को है वो हमें प्रेस करना पड़ता है, कई बार कई बार बिना प्रेस किए भी चल जाता है और थोड़ा सा स्लो है ये। अब करते हैं इसका फेस अनलॉक। और फेस अनलॉक में देखता हूँ तो इसमें भी ये टाइम ले रहा है और हल्का सा टाइम लेता है इसमें भी। कंटिन्यूसली देख रहा हूँ और लॉक ओपन हो रहा है। अब देखना यहाँ पे ये लॉक ओपन होने वाला है, ये लॉक ओपन हो गया है यहाँ पे। तो टाइम है वो हल्का हल्का टाइम ये लेता है। तो सिक्योरिटी है वो कुल मिला के ठीक नहीं है, मुझे ये चीज़ इसकी पसंद नहीं आई है। बात करते हैं इसके डिस्प्ले की, जो जो कि है I P S L C D display और 16.5 सेंटीमीटर या 6.5 इंच की है वो इसकी डिस्प्ले है। फुल एच डी प्लस डिस्प्ले दी गई है और जो ब्राइटनेस है वो थोड़ी कम है, 480 निट्स की ब्राइटनेस है, अगर 600-700 तक होती तो काफ़ी अच्छा होता। बात करते हैं फ़ोन की एसेसरीज़ की, तो हमें बैक केस मिल जाता है, ईयरफोन्स मिल जाते हैं, यूएसबी केबल मिल जाती है, पावर एडेप्टर मिल जाता है और साथ में यहाँ हमें एक प्रोटेक्टिव स्क्रीन फिल्म है वो भी ऑलरेडी लगी हुई मिल जाती है। तो फ़ोन पे एसेसरीज़ के नाम पे किसी भी प्रकार का खर्चा नहीं है, ये एक काफ़ी अच्छी बात है इसमें। और अभी करते हैं इसका कैमरा टेस्ट। और कैमरा टेस्ट करने से पहले मैं आप, मैंने आप इसकी एक फ़ोटो ली है वो आपको मैं दिखा देता हूँ। तो डिटेल्स हैं वो आप देख सकते हो, शार्प हैं, उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। नॉर्मल बारह मेगापिक्सल का कैमरा है, अड़तालीस मेगापिक्सल वाले जो कैमरा आते हैं वो भी यही होते हैं, बस उसमें एक अलग सा अड़तालीस मेगापिक्सल का ऑप्शन मिल जाता है हमें और इसमें वो नहीं मिलता है। तो कैमरा है वो नॉर्मल है, ठीक है।
उसके अलावा डिज़ाइन है बैक साइड की, वो काफ़ी शानदार है और यहाँ कॉर्नर में नीचे की तरफ ओप्पो की है वो ब्रांडिंग दी गई है। और अब मैं करता हूँ इसका एक फुल कैमरा टेस्ट। और कैमरा टेस्ट करने से पहले मैं आपको कुछ और दिखाता हूँ। मेरे पास हैं ये दो और फ़ोन और जल्दी ही इनका कुछ स्पेशल वीडियो मैं लेके आऊँगा आपके पास। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और एक नया वीडियो लेके आऊँगा मैं सेपरेटली इन दोनों के लिए कुछ स्पेशल आपके लिए। तो अब हम देखते हैं अपना कैमरा टेस्ट और देखिए वीडियो को आप आगे।
ये कर रहा हूँ मैं शूट oppo a52 से और क्वालिटी है वो कुल मिला के ठीक है, स्टेबलाइजेशन भी ठीक ठाक है, ज़्यादा अच्छा तो नहीं है लेकिन ठीक है। और बाकी आप फ़ोटोज़ देखिए, ये फ़ोटोज़ है मैंने इसी के कुछ रियर और फ्रंट कैमरा से है वो मैंने ली है और क्वालिटी है वो कुल मिला के अच्छी आ रही है, कलर्स हैं वो अच्छे आ रहे हैं, सेल्फी भी काफ़ी ठीक ठाक आ रही है, ब्राइट है वो ज़्यादा कर रहा है लेकिन ठीक है। तो बस फ़िलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.